Hello everyone, welcome to VFX Mechanic. आज हम silhouette के अंदर सीखेंगे autopaint कैसे करना है। हम लोग एक फुटेज इंपोर्ट कर लेते हैं silhouette के अंदर। इधर हमें एक आइकन मिलता है, इधर से भी इंपोर्ट कर सकते हैं, नहीं तो फाइल के अंदर जाके इधर से भी हम लोग इंपोर्ट कर सकते हैं। तो कोई भी एक ऑप्शन से हम लोग फुटेज को इंपोर्ट कर लेते हैं। इधर से फुटेज को सिलेक्ट कर लेते हैं और ओपन करते ही हमारा फुटेज जो है इधर इंपोर्ट हो जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, फुटेज को ये जो ट्री पैनल है इधर से भी हम लोग ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, नहीं तो हम सेशन के अंदर जाके न्यू सेशन क्रिएट कर सकते हैं। तो हम इधर ड्रैग करके और इधर हम लोग नेम डालने के लिए बोलेगा तो इधर हम लोग नेम लिख देते हैं एज ए autopaint, और इधर हमें सेलेक्ट कर लेना है रोटो प्लस paint, नहीं तो रोटो भी अलग से कर सकते हैं, paint अलग से भी नोड ले सकते हैं। तो मैंने इधर से रोटो प्लस paint सेलेक्ट कर लेता हूँ और हमारा जो फ्रेम रेट है 24 फ्रेम पे वर्क होता है, क्योंकि मूवीज़ हमेशा 24 पे वर्क होता है, तो हम 24 फ्रेम ले लेते हैं। और जैसे ही ओके करेंगे तो हमारे पास ऐसा कुछ फुटेज ओपन हो जाएगा, रोटो एंड paint नोड इधर मिल जाएगा। तो अभी आउटपुट नोड हमें नहीं चाहिए तो मैं इधर से डिलीट कर देता हूँ और रोटो नोड को अलग कर लेता हूँ और paint नोड को भी मैं अलग से ले लेता हूँ इधर से। तो ऐसा कुछ फुटेज है, फुटेज के ऊपर डबल क्लिक करते ही हमारे फुटेज जो है इधर व्यूअर पैनल पे आ जाएगा। एक बार प्ले करके देख लेते हैं। तो ऐसा कुछ हमारे पास फुटेज है। तो ये फुटेज के अंदर हमारा टास्क जो है, ये जो टेक्स्ट है, हम लोग autopaint की मदद से इसको हम रिमूव करेंगे। तो पहले हमें क्या करना है, ये जो रोटो नोड है इसके साथ हम लोग ये फुटेज ए वाला जगह को हम लोग ट्रैक कर लेंगे। तो हम रोटो के ऊपर डबल क्लिक करेंगे और इधर हम लोग कोई भी एक टूल की मदद से हम इधर रोटो ड्रॉ कर लेंगे। तो रोटो ड्रॉ करने से पहले हम लोग इधर एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं। ये लेयर क्रिएट हो गया। इसके बाद हमें कोई भी एक रोटो शेप टूल ले लेना है। तो मैंने बेजियर शेप ले लेता हूँ और इधर मैंने एक रोटो ड्रॉ कर लेता हूँ इसके रिगार्डिंग कुछ ऐसा कुछ हम लोगों ने रोटो ड्रॉ कर लिया। इसके बाद हमें क्या करना है, ये रोटो को हो सके तो अगर कभी-कभी अच्छे से नहीं होता तो हम लोग एडजस्ट भी कर लेते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली ट्रैकिंग ऑप्शन पे जाना है। इधर हमें मिलता है ट्रैकर ऑप्शंस। इधर जाके हमें ऑप्शंस मिलते हैं पॉइंट ट्रैकर, प्लानर ट्रैकर और मोका ट्रैकर। तो हमें मोका ट्रैकर कर लेना है। इसके अंदर जस्ट कुछ भी नहीं करना है, बस इसको सिलेक्ट करके हम लोग सिंपली मोका ट्रैकिंग जो है स्टार्ट कर लेते हैं। ये है ट्रैकिंग फॉरवर्ड जो है कंटिन्यू फॉरवर्ड साइड पे चलेगा। ये है बैकवर्ड ट्रैकिंग। अभी हम लोग फर्स्ट फ्रेम पे हैं तो हमारा ट्रैकिंग जो होने वाला है तो फॉरवर्ड की तरफ होने वाला है, तो हम लोग इसको सिंपली क्लिक करके ट्रैकिंग स्टार्ट कर देते हैं। और ये वाला जो पार्ट है मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हूँ। तो हमारा जो ट्रैकिंग है वो कंप्लीट हो गया। अभी हमें क्या करना है, ये टेक्स्ट को रिमूव करना है। तो रिमूव करने के लिए हम लोग वापस paint नोड के अंदर चले जाते हैं। तो इधर जाके हम लोग ये वाला पार्ट को ट्रैकिंग कर लेते हैं, सॉरी क्लीन कर लेते हैं। तो paint नोड के अंदर चलेंगे और इधर हमें सिंपली क्लोन टूल को सिलेक्ट कर लेना है और इधर हमें अल्फा को ऑन कर लेना है और इधर जो सोर्स ऑप्शन है इधर हमें आउटपुट सेलेक्ट कर लेना है।
अभी हम लोग क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ ड्रैग करेंगे तो हमें ऑप्शंस मिलता है और एक क्लोन का, इससे हम लोग रेफरेंस सेलेक्ट करके वो वाला जगह को हम इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और कंट्रोल की मदद से ड्रैग करेंगे तो हमारा जो क्लोन ब्रश है वो थोड़ा सा बड़ा छोटा कर सकते हैं, नहीं तो हम इधर भी साइज को बड़ा छोटा कर सकते हैं। और इधर हमारा जो ब्रश का सॉफ्टनेस है थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा देता हूँ और ओपेसिटी जो है मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, अराउंड 60% टू 70% कर लेते हैं। और इसके बाद हम लोग सिंपली इसको क्लीनिंग स्टार्ट कर देते हैं। तो शिफ्ट के साथ ड्रैग करके जिस जगह रेफरेंस चाहिए वो वाला जगह को हम इसके ऊपर अप्लाई कर देते हैं। तो ये वाला जगह के लिए मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ video को, क्योंकि इधर सिंपल सा प्रोसेस है, सिंपली इसको हमें क्लीन करना है। तो देख सकते हैं हमारा जो क्लीन अप है वो हो गया। अभी इसको बिफोर आफ्टर चेक करके देखना है तो वन टू क्लिक करके हम लोग इसको बिफोर आफ्टर चेक करके देख सकते हैं। तो अभी जो हमारा क्लीन है वो सिर्फ एक ही फ्रेम पे हुआ है। अभी अगर देखेंगे नेक्स्ट फ्रेम पे चल के तो देख सकते हैं हमारा जो टेक्स्ट है फिर से वापस जो है आ गया। तो अभी हमें जो ये जो प्रोसेस है हम लोग autopaint करेंगे इसके अंदर, जो कि है वो टोटली ट्रैकिंग की मदद से हम लोग इसके ऊपर ऑटो ट्रैक करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो हम लोग रोटो क्रिएट किया था इसके अंदर जो ट्रैकिंग भी हम लोग क्रिएट किया था उसके अंदर चलेंगे और ये जो हमने लेयर बनाया था इसको हमें सिंपली से कॉपी कर लेना है। कंट्रोल सी से हमें कॉपी कर लेना है और paint मोड के अंदर जाना है। इसके बाद हमें एक ऑप्शन मिलता है ऑब्जेक्ट लिस्ट, इसके अंदर जाके हमें जो ट्रैकर कॉपी किया था इधर जाके कंट्रोल we से पेस्ट कर देना है। इसके बाद नीचे हम लोग चलेंगे, इधर हमें रोटो paint के नीचे इधर हमें ऑप्शन मिलता है ट्रांसफॉर्म, इधर जाके हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे ये वाला लेयर जो दिया हुआ है इधर ये लेयर सेलेक्ट कर लेंगे और हमें इधर मिलते हैं ऑप्शंस सोर्स मैच मोड। इधर क्लिक करने के बाद हम लोगों को autopaint के अंदर वापस चलना है और जो paint हम लोगों ने यूज़ किया जो कि है इधर, इसको सेलेक्ट करके इधर हमें ऑप्शन मिलता है मैच मोड, इसको भी ऑन कर लेना है। और इधर हम लोग फर्स्ट फ्रेम पे है तो ऑब्वियसली हमें फॉरवर्ड की तरफ चलना है। तो जैसे देखेंगे हमारा इधर एक की फ्रेम लगा हुआ है, ऑटोमेटिकली सारे के सारे की फ्रेम पे इधर एक क्लीन अप हो जाएगा। चलिए देखते हैं वाला प्रोसेस कैसे होता है। तो देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली इसके अंदर की फ्रेम जनरेट हो रहा है और ऑटोमेटिकली क्लीन अप भी होते जा रहा है। तो अभी हम इधर देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली इसके अंदर क्लीन अप जो है हो गया और ऑटोमेटिकली की फ्रेम भी जनरेट कर दिया गया है। अभी हम लोग एक बार प्ले करके देखते हैं इस जगह पे कैसे वर्क किया है।
देख सकते हैं ये जो आउटपुट है बहुत अच्छा तरीके से इसके ऊपर काम कर रहे हैं। अगर कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, फिर से हम लोग उसी जगह से क्लीन अप करके फिर से हम वही टेक्निक यूज़ करके इसको ठीक कर सकते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको भी हम लोग क्लीन अप कर लेते हैं। तो इधर हम लोग क्या करेंगे, हो सके तो हम एक पेन के नोड के अंदर भी काम कर सकते हैं, नहीं तो हम लोग इसके अंदर और एक न्यू पेन नोड भी लगा सकते हैं। तो इधर नोड सेक्शन पे चला जाना है और इधर हमें ऑप्शंस मिलता है silhouette का, और इधर हम लोग पेन नोड ले लेते हैं और पेन नोड को इसी पेन नोड के साथ कनेक्ट कर लेना है और इसके ऊपर डबल क्लिक करते हुए हमें अल्फा को ऑन कर लेना है और क्लोन टूल को सिलेक्ट करके इधर हमें कर लेना है एज ए आउटपुट। इसके बाद हमें ए वाला जगह को भी हम लोग अपना अपना रिगार्डिंग क्लीन कर लेना है। तो मैं इधर से ओपासिटी को कम कर लेता हूँ थोड़ा सा और सॉफ्टनेस को बढ़ा देते हैं और इधर शिफ्ट के साथ ड्रैग करके हम जो टेक्निक हम ऊपर अप्लाई किया था तो इधर वही टेक्निक हम अप्लाई करके इसको क्लीन अप कर लेते हैं। तो ऐसा तो हम लोग इसको क्लीन अप कर लेते हैं और इधर से video को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं। तो इधर भी हम लोग देख सकते हैं कि इसको भी हम लोग क्लीन अप कर लिया। अभी देखेंगे हमने स्टार्टिंग फ्रेम पे इसको क्लीन अप नहीं किया, स्टार्टिंग एक दो फ्रेम इधर रह गया। अभी फिर से टेक्स्ट जो है वापस आ रहा है, तो हमारा जो क्लीन अप हुआ है इधर से हुआ है, तो ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी हमें क्या करना है, ये वाला जगह को ट्रैक करना है। तो ट्रैक करने के लिए हम फिर से रोटो नोड के अंदर वापस चले जाते हैं और ये वाला जगह का हमें एक रोटो नोड क्रिएट कर लेना है। तो हम इधर से एक बेजियर शेप टूल लेके इधर रोटो एक ड्रॉ कर लेते हो। तो उसके लिए पहले हमें क्या करना होगा, एक न्यू लेयर को क्रिएट करना है और लेयर को सिलेक्ट करते हुए हमें इधर रोटो को जो है ड्रॉ कर लेना है। ये चीज़ कंपलसरी है, इसको करना ही करना है, नहीं तो अब अगर एक लेयर के अंदर और एक रोटो अगर ड्रॉ कर लेते हैं तो इसका डेटा और इसका डेटा दोनों सेम ही रहेगा। तो इसकी वजह से कभी-कभी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो मिसमैच होगा, मैच नहीं होगा। आप ध्यान रखें कि इधर से एक न्यू लेयर लेके ही इधर से रोटो क्रिएट करके हमें ट्रैक कर लेना है। तो ये जो है प्रोसेस जो हो गया, इसके बाद हमें क्या करना है, ट्रैकिंग ऑप्शन पे जाके हमें मौका ट्रैकिंग जो है कर लेना है फॉरवर्ड के साइड। इधर से मैं स्टॉप कर लेता हूँ और video को थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं और फिर से हम लोग इधर का ट्रैकिंग जो प्रोसेस है कंप्लीट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारा जो ट्रैकिंग है वो हो गया, थोड़ा सा पोजीशन जो है चेंज हो गया, इसको हम लोग ठीक कर सकते हैं। लेकिन हमें सिर्फ सीखना था कि कैसे हमें autopaint का यूज़ करना है, तो हम इसके ऊपर ज़्यादा वर्क नहीं करेंगे, इसके ऊपर बहुत अच्छा तरीके से काम कर सकते हो, प्लेट को भी बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो अभी के लिए हम लोग इसके ऊपर ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं, सिंपल से इसको ट्रैक कर लिया। ट्रैक होने के बाद ये जो लेयर हमने क्रिएट किया इसको कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी की मदद से, और ये जो पेन नोड था इसके अंदर चलेंगे, ये वाला पेन नोड के अंदर चल के हमें ऑब्जेक्ट लिस्ट पे जाना है और इधर कंट्रोल we कर देना है। इसके बाद हमें क्या करना है, इधर से सोर्स मैच हो कर लेना है और इधर से ट्रांसफॉर्म को हमें लेयर टू कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे इधर हमें मैच सोर्स को ऑन कर लेना है और इधर हम लोगों ने क्रिएट किया था ये वाला फ्रेम पे, तो इधर ही जाना है। और अभी हमें क्या करना है, autopaint के अंदर चलना है, इसको सिलेक्ट करना है, मैच मूविंग को ऑन होना चाहिए, तो हमें फॉरवर्ड साइड की तरफ ट्रैक करना है। तो ये वाला चीज़ यूज़ करेंगे तो फॉरवर्ड साइड जो है ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा।
तो देख सकते हैं हमारा जो टास्क है कंप्लीट हो गया है। अभी अगर प्ले करके देखेंगे पूरा का पूरा फुटेज के अंदर हमारा जो क्लीन अप था वो प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अभी अगर वन टू करके देखेंगे तो बिफोर आफ्टर हमें इधर से मिल जाएगा। तो हमारा फुटेज कुछ पहले ऐसा था, हमें कुछ ऐसा इधर से मिल रहा है। तो होप आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो अगर कोई भी प्रॉब्लम है हमें कमेंट करके बता सकते हो, और ये फुटेज जो है मैं प्रैक्टिस करने के लिंक पे दे दूँगा, तो आप डिस्क्रिप्शन पे जाके चेकआउट कर सकते हो। और प्लीज़ बहुत सारे लोग हमारा video जो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इससे हमें क्या मोटिवेशन मिलता है कुछ नया video बनाने के लिए, कुछ नया करने के लिए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट video पे।